Hello everyone, this Praveer Das from Tutomator. आप सभी का स्वागत है इस सिक्स्थ क्लास में। वैसे तो ये सिक्स नहीं है, ये सेवन क्लास है। वो इसलिए क्योंकि इसके पिछले क्लास में मैंने आपको दिखा दिया था कि किस तरह से हम लोग जो है कैरेक्टर को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और किस तरह से उसको डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म में डाल सकते हैं। तो एक्चुअली ये पाँच और छठवा जो है वो डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस था, बट मैंने एक साथ ही बता दिया ताकि आप लोगों को डाउट ना हो। हालांकि जब हम लोग कोर्स बना रहे थे तो उस टाइम हम लोगों ने अलग अलग रखा था, बट एक साथ बता दिया, कोई इशू नहीं है। एक साथ बताया था, अलग बताता, एक ही मतलब है। तो उससे क्या होगा, जो कॉन्सेंट्रेशन है वो सही था। अब जो है, अब हम लोग सेवन्थ क्लास में जंप कर रहे हैं। तो बेसिकली इसमें क्या होगा कि एक्सपोर्ट कैरेक्टर फॉर रिगिंग। अब दोस्तों एक्सपोर्ट ऐसा नहीं कि मैं कोई भी कैरेक्टर जो है वो बना लिया और उसको एक्सपोर्ट में कर लिया और उसको रिगिंग करने के लिए भेज दूँ। थोड़ा सा कुछ प्रोसीजर है जो हमको मेंटेन करना पड़ता है, जिसको हम लोग अभी देखेंगे किस तरह से हम लोग किस वे से जो है एक्सपोर्ट करेंगे कि वो रिग हो सके, ऑटोमेटिक रिग जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो कैसे हो सके, वो हम लोग देखेंगे। तो एक बार के लिए मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ माया, क्योंकि माया हमारा workflow है। तो माया में ही मैं दिखाऊंगा एज it is कि किस तरह से हम लोग माया में जो है एक्सपोर्ट करेंगे कैरेक्टर ताकि वो ऑटोमेटिक रिग के लिए जा सके। तो दोस्तों इसके लिए भी जो है हम लोग एक टूल यूज़ करेंगे जिसका नाम है, मैं अभी नहीं बताऊंगा, मैं करके दिखाऊंगा। तो वो टूल भी जो है दोस्तों वो भी फ्री में अवेलेबल है, उसके लिए भी आपको कुछ परचेस करने की ज़रूरत नहीं। जैसे पिछले बार मैंने बताया था कि आपको कैरेक्टर क्रिएटर जो है वो परचेस करना पड़ेगा, बट इस बार जो आपको मैं बताने वाला हूँ रिगिंग और animation के लिए, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इंटरनेट में अवेलेबल है। इसके लिए कोई भी आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने नहीं पड़ते, सिर्फ आपको लॉगिन करना पड़ता है अपने गूगल या फिर फेसबुक आईडी से, या फिर आप चाहो तो अपना आईडी भी बना सकते हो। तो अभी एक बार के लिए मैं आता हूँ, एक बार के लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ और जाके इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो जो हम लोगों ने पिछले क्लास में बनाया था मैं उसी को वापस इंपोर्ट कर लूँगा। यहाँ पे test dot F B x है। और सबसे पहला जो काम है दोस्तों, जब भी आप लोग इंपोर्ट करो तो इंपोर्ट करने के बाद जितने भी उसके बोन्स हैं उनको हम लोग को डिलीट मारना पड़ता है। बट डिलीट अब बोन करोगे तो कभी कभी हो सकता है प्रॉब्लम आ जाए, आपका कैरेक्टर जो है वो सो जाए, लेट जाए, कुछ भी हो सकता है। एक बार के लिए अगर यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ डिलीट करके, तो देखो इस टाइप से कुछ हो सकता है, ठीक है, कभी कभी होता है। तो इसको कभी भी बोन डिलीट नहीं करना है। हम क्या करते हैं, एक बार के लिए मैं इसको पेंट को डिलीट मार देता हूँ, बार बार पेंट आ जाता है, मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रही है इससे। तो मैं एक बार के लिए क्या करता हूँ, जितने भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट है सबको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। एक बार के लिए मैं शो में जाऊँगा, इसको जाके मैं बोन को ऑफ कर देता हूँ ताकि बोन मेरा सिलेक्ट ना हो, बोन बोन जॉइंट्स है ना, सबको मैंने सेलेक्ट कर लिया। जितने मेरे पास पॉलीगॉन्स है सबको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे जाने के बाद मैं जाता हूँ edit delete all by type, यहाँ पे जाके कर लेता हूँ हिस्ट्री। इससे क्या हुआ कि जितनी भी स्किनिंग थी या फिर जितनी भी you know जो आ, पिछला वाला जो चीज़ था वो सब यहाँ से हट गए हैं, इसके अंदर जो भी चीज़ें जो एडअप थी। तो अब क्या हुआ कि अब अगर मैं जाता हूँ वापस से ऑन कर लेता हूँ इसको, जॉइंट्स को, सॉरी जॉइंट्स को, तो देखो यहाँ पे जॉइंट्स को अगर मैं डिलीट मारता हूँ तो इससे कोई भी फर्क मेरे मॉडल को नहीं पड़ेगा। तो स्किनिंग एक्चुअली वो हट गई थी, स्किनिंग अब जो है मैंने डिलीट कर दिया है। और एक बार के लिए फाइव और सिक्स भी प्रेस करके आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा सा ये वक्त ले सकता है आई थिंक सो।
खैर जो भी है अभी ले नहीं रहे। तो आ, अभी क्या है दोस्तों, हमेशा याद रखना है हमको कि जब भी हम लोग इसको ऑटोमेटिक रिग वाले सिस्टम में डालेंगे तो उसके लिए हम लोगों को इसको क्या एफ बी एक्स बनाना पड़ेगा और वो भी एक मॉडल होना चाहिए। अभी क्या है देखो अलग अलग है, लाइक बॉडी अलग है, यहाँ पे जो इसका ड्रेस है वो अलग है, आईज लीड्स अलग है, यहाँ पे जो उसके हेयर्स है वो अलग है, पैंट अलग है, तो सारी चीज़ें अलग अलग है। तो हमको ऐसे नहीं रखना है, हम लोग जब भी इसको ऑटोमेटिक रिगर में डालेंगे तो उस टाइम हम लोग सारे ऑब्जेक्ट एक होने चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, सब सारे ऑब्जेक्ट को पकड़ लो और यहाँ जगह कर दो इसको अटैच। तो देखो ये पूरा का पूरा एक ऑब्जेक्ट बन गया है ना। अब यहाँ पे देखोगे आउटलाइनर में, जैसे अगर आप आउटलाइनर में आओगे, अगर ये आपके नहीं आ रहा आउटलाइनर तो यहाँ पे जाओ विंडोज़ और यहाँ जाके कर लो आउटलाइनर, तो आपका ये वाला आ जाएगा। तो यहाँ पे देखोगे दुनिया भर की चीज़ें यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे डली हुई है, है ना, जो इतना सारा अपने काम का नहीं है। यहाँ पे लाइट्स जो है यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है, लाइट के जो है ग्रुप्स बने हुए हैं। इसको शिफ्ट पकड़ के इसको डिलीट कर दूँ, ये हमारे काम का नहीं है। और इसको एक बार पकड़ लो जो भी आपका ऑब्जेक्ट है, इसको फिर से जाकर डिलीट ऑल बाय टाइप यहाँ पे हिस्ट्री कर दो। तो इससे क्या होगा, जितने भी इसके ट्रांसफॉर्मेशन है वो भी सारे हट जाएंगे। तो अब जो है यहाँ पे देखोगे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें जो यहाँ पे हाइड की हो जो हमारे काम की नहीं है, तो इन सबको पकड़ के आप डिलीट कर सकते हो, सबको पकड़ के डिलीट कर दो, दैट्स ऑल. अब आपके पास क्या बचा, सिर्फ और सिर्फ जो आपका ऑब्जेक्ट है वो बचा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देखोगे कि मेरे पास सिर्फ एक ऑब्जेक्ट और कुछ भी नहीं है। अब जो है इसको मैं एक्सपोर्ट कर लेता हूँ एफ बी एक्स में, किस लिए, क्योंकि मुझे अब इसमें जो है रिगिंग करना है ऑटोमेटिक वाला। तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको यहाँ पे मैं एक्सपोर्ट कर लेता हूँ जाके। एक बार मैं फिर से इसको जो है edit delete all by type history कर लेता हूँ, ताकि कुछ भी अगर इसके अंदर बचा हो हिस्ट्री तो वो सब भी डिलीट हो जाए। आ, अब मैं जाऊँगा, क्लिक करूँगा इसको वापस से, फाइल एक्सपोर्ट सिलेक्शन कर लो या फिर एक्सपोर्ट ऑल कर लो, जो भी आपको ठीक लगे। एक्सपोर्ट सिलेक्शन कर लेता हूँ फिलहाल के लिए मैं। एफ बी एक्स ही रखना है आपको, याद रखें, जैसे कि मैंने कहा था कि हमेशा एफ बी एक्स ही काम आता है। तो एफ बी एक्स को मैंने सेलेक्ट कर लिया और एक्सपोर्ट सिलेक्शन मैंने कर दिया। डेस्कटॉप में जाके मैं यहाँ पे कर देता हूँ फॉर रिगिंग, ये बेसिकली जो है मेरा ये यहाँ पे सेव हो गया। तो इसको एक्सपोर्ट सिलेक्शन कर लेता हूँ, तो ये जो है एक्सपोर्ट हो गया है। अब मुझे जो है इसको ऑटोमेटिक जो रिगर है उसमें पुटअप करना है, पर उसके लिए जो क्लासेस है वो हमारी अलग से क्लासेस यानी एट नंबर जो क्लासेस है उसमें मैं दिखाऊँ किस तरह से हम लोग जो है कैरेक्टर को रिग कर सकते हैं। यहाँ पे बस मेरे को इतना ही दिखाना था कि किस तरह से हम लोग को एक्सपोर्ट करना है ताकि कोई भी दिक्कत ना आए जब भी हम लोग ऑटोमेटिक रिगिंग करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखने वाले किस तरह से हम लोग इसमें ऑटोमेटिक रिगर का यूज़ करके इसको बहुत अच्छे से रिगिंग करेंगे।